हेलो गाइस, जैसा कि आप सब मुझे जानते हैं, मैं हूं ऋषभ प्रसाद। तो class 12 geography practical को लेकर बच्चे के मन में बहुत से सवाल आ रहे थे कि कौन-कौन सा चैप्टर आएगा और किस-किस पोर्शन को हमें करना जरूरी है। ऐसा नहीं हो रहा कि वन टू थ्री चैप्टर आपको पूरा ही आ जा रहा है, कुछ सिलेक्टिव पार्ट आ रहे हैं जिसमें आपको उन सारी चीज़ों के ऊपर ही तैयारी करना जरूरी है। तो इसके बारे में हम डिटेल में भी थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। तो जो हमारा प्रैक्टिकल वर्क है ये कुल हमारा फिफ्टीन मार्क्स का आएगा, ये आपको पहले से ही पता है। थर्टी फाइव मार्क्स का हमारा आ जा रहा है थ्योरी पोर्शन, जिसमें एमसीक्यू आएंगे, फिफ्टी एमसीक्यू आएंगे, जो zero point seven marks each MCQ carry करेगा, और बाकी आपका फिफ्टीन मार्क्स का जो होगा ये प्रैक्टिकल होगा। ये बहुत ही ईजी है फिफ्टीन मार्क्स उठाना, और इससे हमारा जो परसेंटेज होता है वो अच्छा इंक्रीज करता है, ठीक है। तो इसमें आपको एक अच्छा परफॉर्मेंस देना जरूरी है। इस फिफ्टीन मार्क्स के अंदर आपका वाइवा भी ऐड होगा और कॉपी जो आपका है वो भी इसके अंदर ही ऐड होंगे, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले इसमें कौन-कौन से चैप्टर आ रहे हैं। Processing of data and thematic map, ये आपका हेडिंग है जिसके अंदर से आपको क्वेश्चन आएंगे। अब इसके अंदर क्या-क्या सब पॉइंट है और कौन से चैप्टर किस पॉइंट के अंदर आ रहा है, मैं आपको ये डिटेल में भी बता देता हूँ। प्रोसेसिंग ऑफ डाटा ये जो हमारा है ये हमारा चैप्टर नंबर वन है, इसको आप लिख लीजिए। चैप्टर नंबर वन जो हमारा प्रैक्टिकल बुक एनसीईआरटी के द्वारा दिया गया है उसका चैप्टर नंबर वन है प्रोसेसिंग ऑफ डाटा, जिसके अंदर क्या-क्या चीज है वो आपको देखना है। जिसके अंदर आते हैं type and source of data, ठीक है, कि क्या-क्या सोर्स के थ्रू आप डाटा को इकट्ठा कर सकते हैं। तो प्राइमरी, सेकेंडरी और जो अदर सोर्स है बुक में अच्छे से दिए हुए हैं, इसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो भी मैंने बनाया हुआ है, आप देख सकते हैं मेरे प्लेलिस्ट में जाकर, ठीक है। Tabulating and processing of data, इसमें क्या है, प्रोसेसिंग ऑफ डाटा में आप अलग-अलग तरीके से डाटा को दिखा सकते हैं, टेबुलेटिंग के थ्रू भी आप इसे दिखा सकते हैं। जैसे क्या-क्या मैं बता देता हूँ, frequency polygon, ogive, inclusive method, exclusive method, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप डाटा को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जिसका मैंने कहा कि प्लेलिस्ट में मेरा वीडियो है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। तो चैप्टर वन के अंदर से हमें ये चीज आ गया, क्या क्या, प्राइमरी, सेकेंडरी और other source, tabulating and processing of data, ये हमारा पहला चैप्टर से हो गया। दूसरा से आ रहा है calculating of average, measure of central tendency, किस किस तरीके से हम एवरेज निकाल सकते हैं और measure of central tendency हमारा क्या है। तो ये हमारा आ जा रहा है chapter number two. Chapter number two के अंदर हमारा आ रहा है Mean, Median और mode, ये तीन के ही से हम क्या निकालते हैं, यही तीन है measure of central tendency, जिससे हम क्या निकालते हैं, किसी भी डाटा का सेंट्रल पॉइंट निकालते हैं, सेंट्रल पॉइंट को हम निकालते हैं या एवरेज हम निकालते हैं बोल सकते हैं, या मिडिल पॉइंट निकालते हैं, कुछ भी आप बोलिए, यही हो गया हमारा क्या, measure of central tendency. तो चैप्टर टू में ये तीनों के बारे में आपको करना है, mean, median and mode. Standard deviation करने की जरूरत नहीं है, बाकी आप इसका जो चीज है वो सब करने की जरूरत नहीं है। इन तीनों चीजों के ऊपर आपको अच्छे से काम करना जरूरी है, क्योंकि इसके अंदर भी आपके अनग्रुप्ड, ग्रुप्ड, अलग अलग तरीके के कैलकुलेशन होते हैं जो आपको समझना और अच्छे से करना बहुत जरूरी है। इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, बहुत एकदम आसान शब्दों में समझाने की कोशिश मैंने की है, ठीक है। तो आप देखिए उस वीडियो को, जरूर आपको प्रॉफिट वहां से मिलेगा। और जो तीसरा पॉइंट आ जाता है Thematic Map, ये छोटा सा यहाँ दिया हुआ है, ये हमारा आता है चैप्टर थ्री। चैप्टर थ्री से हमारा Thematic Map आ रहा है। इसके अंदर भी बहुत से पॉइंट है, आपको सारे चीज करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ Thematic Map का जो पोर्शन है वही आपको करना जरूरी है। इसका वीडियो का भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक दे दिया है। Thematic Map के अंदर तीन चीज आते हैं। पहला आ जाता है आपका डॉट मैप, क्या आता है? डॉट मैप, डॉट मैप, ठीक है। दूसरा जो आपका आता है ये आता है choropleth map, choropleth, P L E T H, choropleth map, ठीक है। और, और जो हमारा तीसरा पॉइंट आता है वो हमारा आता है isopleth, iso P L E T H, isopleth map, ठीक है। तो इन तीनों के बारे में सिर्फ आपको पढ़ने से हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि बाकी और आपका जो बहुत सारा चीज है इसके अंदर, मतलब यानी कि चैप्टर नंबर थ्री के अंदर फ्लो मैप, फ्लो चार्ट या बाकी और भी बहुत सारे आपके छोटे छोटे कंसेप्ट इसमें आ जाएंगे, पाई डायग्राम, हिस्टोग्राम, ये सब चीज अभी करने की जरूरत नहीं है, ये आपका टू में आएगा, यानी कि टर्म टू में आपको प्रैक्टिकल से पहले वो सब आएंगे, तो वो सब की तरफ जाने की जरूरत नहीं है। Thematic Map के अंदर आपको सिर्फ क्या करना है, तीन चीज, dot map, choropleth and isopleth, इसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो आप देख सकते हैं, ठीक है। और भी एक्स्ट्रा क्वेश्चन जो होगा जो बोर्ड में आपके पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर, वो क्वेश्चन भी मैं आपको जल्द से जल्द अपलोड कर दूंगा। तो चैप्टर वन, टू एंड थ्री, वन आपका होल आ रहा है, टू में आपको Mean, median एंड mode करना है, जिसको हम बोलते हैं measure of central tendency या कैलकुलेशन एवरेज निकालने का भी जो तरीका है, यही तीन है, इन तीनों को। और चैप्टर नंबर थ्री से हमारा सिर्फ आ रहा है Thematic Map, जिसमें डॉट, कोरोप्लेथ एंड आइसोप्लेथ, ये तीनों मिला के हमारे टोटल फिफ्टीन मार्क्स के आपके क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो अभी मुझे लगता है कि आप इस कंसेप्ट को अच्छे से समझ गए होंगे, जो भी आपका डाउट होगा क्लियर हो चुका है आपके प्रैक्टिकल को लेकर। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो बहुत जल्द अपलोड हो जाएंगे, तो आप हमारे साथ बने रहें। अगर आपको कोई भी फिर भी प्रॉब्लम होता है तो आप कमेंट कर सकते हैं या पर्सनली मुझे मेल करके भी अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। और मेरे सोशल मीडिया में भी मुझसे जुड़ सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।